Hello friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। इस तरीके का फ्रिल वाला खूबसूरत सा हैंडबैग बनाना सीखेंगे। मैंने इसे कपड़े के सिंगल पीस से बनाया है। मैंने इसमें कोई कटिंग नहीं की है, बिल्कुल न्यू फोल्डिंग ट्रिक है। सारे पॉइंट्स मैंने क्लियर किए हैं। आपको बहुत पसंद आएगा, बहुत ही यूनिक तरीका है, बनाना बेहद आसान है। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बिना डिले किए हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है मेन फैब्रिक, बीच में है राइस बैग और पीछे है लाइनिंग का कपड़ा। आप राइस बैग की जगह आटा बैग, सीमेंट बोरी, रबर शीट, फोम शीट कुछ भी ले सकते हैं। तीनों को इस तरीके से रख लिया है। लाइनिंग का कपड़ा अभी थोड़ा सा मैंने बढ़ा कर लिया है। सेंटर में बिल्कुल सिलाई लगा लेंगे। तो सेंटर में लगाने से क्या होगा, हाफ हाफ पोर्शन में डिवाइड हो जाएगा, इससे रिंकल्स नहीं आते हैं। अच्छे से हाथों से सेट करते जाइए और पूरे पर सिलाई लगा के क्विल्ट कर लीजिए। तो इस तरीके से हाफ साइड में हमारा क्विल्ट हो चुका है। अब हाफ साइड बचा है, इस पर भी सिलाई लगा के हम क्विल्ट कर लेंगे। देखिए कोई रिंकल नहीं है। तो इस तरीके से वन पीस मैंने क्विल्ट कर लिया है। अब बताती हूँ इसका मेज़रमेंट। तो ऐसे ये लेंथ वाइज देखिए है ट्वेंटी थ्री इंच और ऐसे विड्थ में है ये सिक्सटीन इंच। अब दो मिनट के लिए इसे साइड में रख देते हैं। अब बनाएंगे हैंडल। तो हैंडल के लिए मैंने दो पीसेज लिए हैं। मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो ऐसे देखिए लेंथ में है ये सिक्सटीन इंच और ऐसे विड्थ है इसकी फोर इंच। डबल फोल्ड करेंगे और एक और फोल्ड करेंगे और इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से जैसे हैंडल बनाया है दूसरा हैंडल भी रेडी कर लेंगे। दोनों हैंडल रेडी हो चुके हैं। दो मिनट के लिए इसे साइड में रखते हैं। अब लेते हैं कपड़े की लंबी पट्टी। इसमें बनानी है फ्रिल। तो लेंथ तो मैंने बता रही, लेंथ तो अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा, अभी बताती हूँ आगे। विड्थ है इसकी थ्री पॉइंट फाइव इंच। विड्थ आप थ्री पॉइंट फाइव इंच ही रखिएगा। कपड़े की पट्टी की जो सीधी साइड है वो बाहर की तरफ है, ये देखिए उल्टी साइड अंदर की तरफ है, ऐसे फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद आपको सिलाई लगाना है इसके रफ साइड पे। फोल्डेड साइड बाहर की तरफ है, पूरे पर ऐसे सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर मैंने पूरे पर सिलाई लगा लिया है। अब इस पर हम फ्रिल बनाएंगे। तो फ्रिल जैसे हम बनाते हैं सिंपल वैसे नहीं बनानी है। तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, इसको अंदर की तरफ करना है ऐसे, मतलब ऊपर की तरफ लाना है। इस फ्रिल को ऊपर की तरफ लाना है। ये पट्टी है हमारी, इसको अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड कर लिया ऊपर की तरफ, किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। जहाँ पे रफ साइड को लॉक किया था वैसे ही सिलाई लगा लेंगे। दूसरी प्लेट्स हम ऊपर की तरफ ले जाएंगे ऐसे। तो जैसे हम कभी अपने कुर्ती में नेक लाइन वगैरह पे इस तरीके के पैटर्न बनाते हैं ना डिज़ाइन वाले, या कह लीजिए जैसे बच्चों की हम स्कर्ट बनाते हैं बॉक्स प्लेटेड, बस ये वही प्लेट्स है। जैसे बच्चों की बॉक्स प्लेटेड स्कर्ट बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमें प्लेट्स डालनी है, एक अंदर की तरफ एक बाहर की तरफ, और इस तरीके से करते पूरी पे हमें फ्रिल बना लेनी है। इसी डिज़ाइन की फ्रिल बनानी है, सिंपल जैसे हम बनाते हैं चुन्नट वाली वैसे नहीं बनानी। तो बहुत ध्यान से देखिए, बहुत आराम से बनती जाती है। इसको ऊपर की तरफ ले जाना है, फिर एक प्लेट्स नीचे की तरफ ले जाना है और यही रिपीट करते जाना है।
तो मैंने एक बार में लंबी पट्टी बना लिया है ताकि दोबारा से मुझे ना बनाना पड़े। जितनी ज़रूरत होगी उतना मैं इसमें स्टिच कर लूँगी बैग में। तो देखिए इस तरीके के पैटर्न की हमारी फ्रिल बनती जाएगी और इसी तरीके से हमें आगे पूरी पट्टी पर बना लेना है। यहाँ पर मैंने पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब जो मैंने वन पीस रेडी किया था ये लिया मैंने, यहाँ पर निशान लगा लेंगे विड्थ वाले पार्ट से 3.5 इंच पर। निशान लगाने के बाद इस पर निशान को मिलाते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। जैसे मैं इस साइड कर रही हूँ सेम तरीके से दूसरे साइड। ये देखिए स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया, विड्थ वाले पार्ट पे फिर से 3.5 इंच पर निशान लगा लिया। इस निशान को आपस में मिला लेंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब जो ये निशान लगाया है मैंने, फ्रिल लिया मैंने, फ्रिल को इस पर स्टिच करेंगे। फोल्डेड साइड बाहर की तरफ रहेगी और इस तरीके से इसी निशान पर रखते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए बिल्कुल बराबर से हमारी फ्रिल आएगी जहाँ पर निशान लगा है। तो ऐसे रखते हुए हम स्टिच कर लेंगे। तो ये मैंने पूरा स्टिच कर लिया। अब जो एक्स्ट्रा बची है फ्रिल उसको दूसरे साइड लगा लेंगे। अब देखिए रफ साइड है ना, इस रफ साइड को ऐसे करेंगे, फोल्ड करेंगे ऊपर वाले पार्ट को, जो 3.5 इंच वाला पार्ट था, हाथों से अच्छे से बैठाते हुए सेट कर लीजिए। सेट करने के बाद देखिए हाफ इंच पर निशान लगा रही हूँ। इतना स्टिच करना है कि जो रफ साइड है फ्रिल की वो सिलाई के अंदर दब जाए। इससे होगा क्या, फिनिशिंग तो आ ही जाएगी, साथ में ना आपको स्ट्रेट पट्टी लेके अलग से फिनिश नहीं करना पड़ेगा, तो वो मेहनत भी बच जाएगी और पट्टी भी नहीं लगाना पड़ेगा। देखिए खूबसूरत फ्रिल हमारी ऊपर की तरफ आ गई है, कोई रफ साइड है ही नहीं। सेम तरीके से हम दूसरे साइड भी जहाँ पे निशान लगा है, स्ट्रेट लाइन ड्रॉ है, वहाँ पे हम फ्रिल को अटैच कर लेंगे और फिर अंदर की तरफ दबाते हुए इसे स्टिच कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैं फ्रिल को अटैच कर रही हूँ, फोल्डेड साइड बाहर की तरफ है। रफ साइड देखिए 3.5 इंच वाला जो एरिया है उस साइड है। ये देखिए फ्रिल हमारी अटैच हो गई है। इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद हाथों से अच्छे से बैठाते हुए सेट कर लीजिए और पूरे पर सिलाई लगा लीजिए। तो हाफ इंच का मार्जिन रखा है ताकि रफ साइड सिलाई के अंदर दब जाए। ये देखिए कोई रफ साइड नहीं है और वन पीस में कोई कटिंग नहीं करनी पड़ी। फ्रिल भी अटैच हो गई। अब विड्थ वाले पार्ट पे देखिए निशान लगा लेते हैं। 16 इंच का एरिया है, सेंटर पॉइंट 8 इंच आ जाएगा। फिर 8 इंच से 2.5 इंच का दोनों साइड डिस्टेंस ले लेंगे। तो यहाँ पर अटैच करना है हमें हैंडल को। दो निशान इस साइड लग गए। अब सेम तरीके से दूसरे साइड निशान लगा लेंगे, सेंटर पॉइंट 8 इंच और, और दोनों साइड 2.5 इंच का डिस्टेंस। अब यहाँ पर हम अटैच करेंगे हैंडल को। तो ये जो मैंने हैंडल बना के रखे थे यहाँ पर स्टिच कर लीजिए। दोनों साइड इस तरीके से रख लिया, स्टिच करके अच्छे से पक्का कर लेंगे। बेल्ट स्टिच हो गई। अब लगाएंगे जिप। जिप की सीधी साइड नीचे की तरफ रखना है और पूरे पर सिलाई लगा लेना है। ये मैंने सिलाई लगा लिया। अब कपड़े की सवा इंच की पट्टी ली है, सीधी साइड नीचे की तरफ है पट्टी की और ऐसे रखते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। पूरे पर मैंने सिलाई लगा ली, एक्स्ट्रा कट कर लेंगे। अब देखिए जिप को ऊपर की तरफ करना है और जो पट्टी है उसे पीछे की तरफ आप पुश कर दीजिए। कपड़े को अच्छे से सेट कर लीजिए और इस पर टॉप स्टिच लगा लीजिए। हैंडल को ऊपर की तरफ कर लेंगे।
इसके बाद हम इस पूरे पर टॉप स्टिच लगा लेंगे ज़िप के ऊपर। टॉप स्टिच लग गई, पलट लेंगे। अब जो ये पट्टी थी इसे अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद पूरे पर एक सिलाई लगा लेंगे। इससे ज़िप बहुत अच्छे से फिनिश हो जाती है, कोई रफ साइड नहीं होता, ना ही रनर में फंसता है। ज़िप हमारी लंबे समय तक चलती है। ये देखिए बहुत फिनिशिंग से हमारा सारा काम हो गया, फ्रिल भी लग गई और ज़िप भी अटैच हो गई। ज़िप को ऐसे ओपन करेंगे, दूसरे साइड ज़िप को और रखेंगे और स्टिच कर लेंगे। तो ज़िप की सीधी साइड नीचे की तरफ है, सेम तरीके से फिनिश करना है, ज़िप भी अटैच हो गई। अब देखिए क्या करना है, अब डालना है इसमें रनर। तो मैं डबल रनर इसमें ऐड करूँगी, एक इस साइड और एक इस साइड, सेंटर में हमारा रनर होगा। देखिए इस तरीके से हो चुका। अब क्या करना है, इसे उल्टा कर लेना है। उल्टा कर लिया, अच्छे से फ्लैट बिछा लीजिए, जिप को ऊपर की टॉप की तरफ कर दीजिए, ऐसे जिप को ऊपर की तरफ कर लिया, इस तरीके से फ्लैट बिछाना अच्छे से। अब नीचे की तरफ हम दो कट लगाएंगे, आप निशान भी लगा सकते हो। दो कट मैंने लगा लिया। कट लगाने के बाद देखिए जहाँ पे कट लगाया है उसे खींचते हुए ऊपर जिप की साइड ले जाना है, ऐसे ऐसे करते हुए हम यहाँ पर पिन कर लेंगे ताकि ये सेट हो जाए। दूसरे वाले कट को हम जिप पर अटैच करेंगे और पिन कर लेंगे। अब अच्छे से फिर से फ्लैट कर लेंगे। जिप हमारी सेंटर में आ चुकी है। अब ध्यान दीजिएगा, बहुत ध्यान देने वाला है। अब ये देखिए इसको ऐसे ले जाते हैं हम जिप की साइड ले जाएंगे, फोल्ड कर देंगे अंदर की तरफ और पिन कर लेंगे। जैसे हम शू पाउच बनाते हैं ना, बिल्कुल सेम तरीका। ऐसे करते हुए अंदर की तरफ ले जाना है जिप पर और पिन कर लेना है। आप डायरेक्ट सिलाई भी लगा सकते हो। दूसरे साइड देखिए, ये जो पार्ट है इसे जिप के साइड हमें ले जाना है, जिप तक ले जाइए पूरा और एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करा दीजिए पार्ट को, पिन कर लेना है। इसे देखिए इस तरीके से खींचते हुए जहाँ मेरी फिंगर है इसे जिप तक ले जाएंगे। बस यही फोल्डिंग ट्रिक है, ऐसे ही फोल्ड करना है और सिलाई लगाना है। तो बस यहाँ पर आप सिलाई लगा लीजिए दोनों साइड। दोनों साइड मेरी सिलाई लग चुकी है। रफ साइड को फिनिश कर लेते हैं, पिन को निकाल लिया है। सेम तरीके से स्ट्रेट पट्टी से रफ साइड को फिनिश कर लेंगे, ऊपर नीचे से फोल्ड कर देंगे ताकि कॉर्नर्स पे अच्छे से फिनिश हो जाए। जैसे इस साइड किया है फिनिश, सेम तरीके से दूसरे साइड कर लेंगे। फिनिश हो चुका। जिप वाले साइड से ओपन करेंगे, पलट के सीधा करेंगे, सारे कॉर्नर्स अच्छे से निकाल लीजिए। स्पेशली फ्रिल वाला पार्ट ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, वहाँ पे भी कॉर्नर्स को निकाल लीजिएगा। ये देखिए इस तरीके से हमारा खूबसूरत सा हैंडबैग बनकर रेडी हो चुका है। परफेक्ट शेप, परफेक्ट साइज़ का है। अगर आप इस तरीके के शोल्डर बैग बनाना चाहते हो इसी पैटर्न में, तो आप हैंडबैग के जो ये हैंडल है ना, इसको आप थोड़ा सा बढ़ा लीजिएगा क्योंकि शोल्डर पे हैंग करना होगा। बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। अब आपको मैं इसका मेज़रमेंट बताती हूँ। तो देखिए ऐसे है ये 11 इंच, ऊपर की तरफ जो टॉप फेस है ये है 6 इंच, इसके साइड वाला पार्ट ये देखिए फाइव इंच। तो इस तरीके से खूबसूरत सा हैंडबैग तैयार हो चुका है। आप इसको कोई ब्राइट फैब्रिक पे बना सकते हैं, ब्रोकेट पे बना सकते हैं, बिल्कुल पार्टी वेयर स्टाइल में। और इसी को ना आप वैनिटी पाउच की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए पैटर्न सीखने सिखाने का एक ही होता है बेसिक तरीका, इससे कई चीज़ें बन जाती हैं।
तो देखिए इसकी साइड्स कितनी खूबसूरत बनी है न्यू फोल्डिंग ट्रिक से। तो देखिए 1 पीस से बनाया है इतना खूबसूरत सा हैंडबैग। I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you.